नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो आज हम क्या देखने वाले हैं, आज जो रहने वाला है हमारा Geography का फर्स्ट यूनिट का, यूनिट कौन सी होगी भाई, यूनिट जो रहने वाली है वो रहने वाली है फर्स्ट, और उसका हम देखने वाले हैं शॉर्ट क्वेश्चन। ठीक है, क्या देखने वाले हैं, शॉर्ट क्वेश्चन देखने वाले हैं। शॉर्ट क्वेश्चन भी कौन सा रहने वाला है, फर्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन रहने वाला है। तीन क्वेश्चन मैंने आपको दिए हैं यूनिट वन में से, तीनों के तीनों आपको मैंने पढ़ा रखे हैं, बहुत ही अच्छे प्रकार से पढ़ाए हैं। इसमें से आपको एक क्वेश्चन देखने को हंड्रेड परसेंट मिलने वाला है आपके एग्जाम में। अगर आपने सिर्फ देख लिया, अगर आपने तीनों के तीनों क्वेश्चन सिर्फ देख लिए तो आप यूनिट वन में से एक भी नंबर का क्वेश्चन नहीं छोड़कर आओगे अपने एग्जाम में। ये पूरा की पूरा हंड्रेड परसेंट के साथ, हंड्रेड परसेंट के साथ, गारंटी के साथ आपसे कह रहा हूँ मैं। अगर आपने तीन क्वेश्चन वह देख लिए तो एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाने वाला है, एक भी नंबर आपका बाहर नहीं जाने वाला है। हंड्रेड परसेंट स्कोर करके आप आओगे। बस जो मैंने बताया है बस उतना ही आपको करना है, ठीक है। और इसे एक बार देख लेना है, एक से दो बार वीडियो को देख लेना है। इनको तीनों वीडियो के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण आपके लिए हो जाती हैं। तो बढ़ते हैं फटाफट आगे की ओर। और जिन लोगों को भी पीडीएफ चाहिए, डिस्क्रिप्शन में रखा है ऐप का लिंक, ठीक है, वहाँ पे जाके आप जाइएगा, Geography के अंदर आपको मिल जाएगा, ठीक है। और बात करते हैं भाई क्वेश्चन नंबर वन की अब, ठीक है। शॉर्ट क्वेश्चन है, दे रखा है तुम्हारा सौर मंडल पर संक्षिप्त क्या लिखना है भाई, प्रकाश डालना है। सौर मंडल पर संक्षिप्त प्रकाश डालना है। तो हमने भी पढ़ रखा है कि हाँ सौर मंडल क्या होता है ना, सौर मंडल क्या होता है। तो बढ़ते हैं, ये हमने सारा के साथ देख रखा था, क्वेश्चन नंबर वन में था सौर मंडल के अनुसार, तो बहुत अच्छी प्रकार से हमने देखा था, ठीक है। लॉपलॉस की परिकल्पना, जेम्फ्रे की परिकल्पना बहुत ही अच्छे प्रकार से हमने देखी थी। तो बढ़ते हैं अब उसके उत्तर की ओर। सौर परिवार पर संक्षिप्त प्रकाश डालिए। दे रखा है तुम्हारा आंतरिक ब्रह्मांड विशाल तारों, सौर मंडल, निहारिकाओं, नक्षत्र, ग्रहों और उपग्रहों, उल्का पिंडों, पुच्छल तारे, आकाश गंगाओं का संयुक्त रूप है। तो किन किन का है भाई, सौर परिवार है क्या? ये सौर जो सौर परिवार है वो किससे बना हुआ है? विशाल तारों, सौरमंडल, निहारिकाओं, नक्षत्रों, ग्रहों, उपग्रहों, उल्का पिंडों, पुच्छल तारे, आकाश गंगाओं का संयुक्त रूप होता है। इनसे मिलकर सौर परिवार, सौर मंडल का निर्माण होता है। फिर देखा है तुम्हारा, इसमें से हमारा सौर परिवार एक छोटा सा भाग है। इस प्रकार सौर मंडल ब्रह्मंडल का एक सदस्य है। सौर मंडल एक सूर्य तथा उसके परिवार से मिलकर बना होता है। किसके? सूर्य तो है ही, सबसे चीज क्या है? सूर्य। सूर्य से ही किसका निर्माण हुआ है? ग्रहों का, उल्का पिंडों का, परिकल्पनाओं का, सॉरी निहारिकाओं का, नक्षत्रों का, ग्रहों का, उल्का पिंडों का, आकाश गंगाओं का निर्माण किससे हुआ है भाई? सभी जितनी भी चीजें हैं सौर मंडल में उनका निर्माण किससे हुआ है? वह हुआ है भाई सूर्य से। तो इस प्रकार से कह सकते हैं कि सौर मंडल एक सूर्य तथा उसके परिवार से मिलकर बना होता है। एक सौर परिवार में एक सूर्य तथा बहुत ग्रह, उपग्रह, अवान्तर, उल्का तथा पुच्छल ताराएं, आकाशगंगाएं सम्मिलित होती हैं। बात करते हैं फर्स्ट, सूर्य है क्या? सूर्य के बारे में पहले जानकारी देखते हैं। फर्स्ट हेडिंग हमने डाल दी सूर्य। आपको बिल्कुल पता है सबसे नंबर वन कौन होता है? सूर्य। सूर्य के ही द्वारा ग्रहों का निर्माण हुआ है। तो सबसे पहले किसके बारे में पढ़ेंगे? सूर्य के बारे में पढ़ेंगे। रखा है सूर्य अग्नि व गैसों का विशाल पिंड है। इससे पहले हमने देखा था लॉप्लास की परिकल्पना थी, निहारिका परिकल्पना थी, है ना, ये हमने क्या देखा था, और ग्रहाणु परिकल्पना थी। और सब में हमने देखा था जो सूर्य है वो कैसा है, अग्नि का बहुत बड़ा गोला है और गैसों का विशाल भंडार है, है ना, हमने देखा था। बात करते हैं जिसका, जिसको क्या कहते हैं, तारा कहते हैं। सूर्य भी क्या है, एक तारा है, पता ही है, जो स्वयं अपने प्रकाश से चमकता है। इसकी जो सतह पर क्या है, छः हज़ार तथा केंद्र से, केंद्र में कितने देखिए, एक सौ पैंसठ लाख डिग्री सेल्सियस तापमान मिलता है। कितना सतह पर मिलता है? छः हज़ार डिग्री सेल्सियस। तथा उसकी जो कोर है, सूर्य के जो केंद्र है, उस पर मिलता है एक सौ पैंसठ लाख डिग्री सेल्सियस तापमान मिलता है। बात करते हैं सूर्य अपने अक्ष पर 25 दिन 5 घंटे, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट। सूर्य अपने अक्ष पर पाँच दिन, वो 25 दिन 5 घंटे में एक चक्कर काट लेता है। अभी एमसीक्यू क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। एमसीक्यू क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है यहाँ पर चक्कर काट लेता है। सूर्य का व्यास तेरह सौ तिरानवे हजार किलोमीटर है। इस सूर्य का व्यास कितना है भाई, बन सकता है एमसीक्यू क्वेश्चन बन सकता है कि कितना है, तेरह सौ तिरानवे हजार किलोमीटर। कितना? तेरह सौ तिरानवे हजार किलोमीटर है। यह पृथ्वी से कितना, कितना भाई दूर है, कितना दूर है, एमसीक्यू क्वेश्चन कितना दूर है भाई, हो जाता है तुम्हारा चौदह पॉइंट नवासी करोड़ किलोमीटर दूर है। चौदह पॉइंट नवासी करोड़ किलोमीटर दूर है। एमसीक्यू क्वेश्चन कितने बन के, एक, दो और तीन एमसीक्यू क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। सूर्य का आकाश, सूर्य का आकार पृथ्वी से तेरह लाख गुना बड़ा है। एक एमसीक्यू क्वेश्चन यहाँ बन जाता है ये, ठीक है। तो इस प्रकार से अपने चार एमसीक्यू क्वेश्चन बनते हैं। पहला कि 6000 केंद्र पर, 6000 सतह पर तथा एक सौ पैंसठ लाख डिग्री सेल्सियस तापमान कहाँ होता है, उसकी कोर पर होता है, ठीक है। और दूसरा हो जाता है एक सूर्य जो है अपने अक्ष पर कितने दिनों में परिक्रमा करता है, एक चक्कर लगाता है, तो 25 दिन 5 घंटे में लगाता है। सूर्य का व्यास कितना है ये बन सकता है, तो तेरह सौ तिरानवे हजार किलोमीटर इसका व्यास हो जाता है। पृथ्वी से कितनी दूरी पर है सूर्य, तो भाई चौदह पॉइंट नवासी करोड़ किलोमीटर दूर अपना हो जाता है सूर्य। सूर्य का आकार पृथ्वी से लगभग कितना बड़ा है, तो हो जाता है तेरह लाख गुना बड़ा हो जाएगा। तो इस प्रकार से एमसीक्यू क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है। आगे देखते हैं, और ये जानकारी भी हो जाती है सूर्य के बारे में कि हमें ये लिखना है, जब हमें एमसीक्यू याद होंगे तो हम लिख सकते हैं। आगे देखिएगा ग्रह, अब ग्रहों के बारे में देखेंगे, है ना, बिल्कुल।
प्लैनेट्स के बारे में देखेंगे, यहाँ रखा है कि सौर मंडल में सूर्य के पश्चात ग्रहों की स्थिति मानी जाती है। सौर मंडल के पश्चात सूर्य के पश्चात, सौर मंडल में सूर्य के पश्चात कौन आते हैं भाई? ग्रहों की उपस्थिति मतलब स्थिति मानी जाती है। फिर रखा है सौर मंडल में कुल नौ ग्रह हैं। कितने हैं? नौ ग्रह हैं, परंतु अमेरिका विद्वानों द्वारा दसवें ग्रह की खोज हो चुकी है। इसका मतलब टोटल कितने हो गए भाई? दस हो गए, ठीक है। दसवें ग्रह की खोज हो चुकी है, परंतु इसकी इसको मान्यता मिलना अभी शेष है। मान्यता शेष है तो भैया कितने हैं भाई? नौ ही हैं, ठीक है। नौ ही याद करना है हमें, दस याद नहीं करना है, नौ ही याद करना है। बात करते हैं इन सभी ग्रहों की उत्पत्ति सूर्य से हुई है। ये सभी ग्रह रखा है प्राय गोलाकार होते हैं। यह सभी यह सभी ग्रह अपनी अपनी परिधियों पर सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं। कहता है सभी ग्रह एक दूसरे को आकर्षण शक्ति से खींचे रहते हैं। देखा है बुध सूर्य के समीप स्थित है तो कुबेर जो देखा है सबसे अधिक दूर है। सूर्य से इन ग्रहों का क्रम इस प्रकार है, सबसे पहले बुध, उसके बाद शुक्र, उसके बाद पृथ्वी, उसके बाद मंगल, उसके बाद बृहस्पति, उसके बाद शनि, उसके बाद अरुण, वरुण और कुबेर हो जाते हैं। तो इस प्रकार से नौ ग्रह हमारे हो जाते हैं। बात करते हैं हम उपग्रह की। किसकी? उपग्रह की। उपग्रह को देख लेते हैं, बना बना कर सब लिख सकते हो आराम से, बस नौ ग्रहों के नाम याद होना चाहिए। आगे देखते हैं उपग्रह क्या है। ग्रहों की ग्रहों के अतिरिक्त सौर परिवार में उपग्रह भी परिभ्रमण करते हैं, जिनकी उत्पत्ति ग्रहों से हुई है। सभी उपग्रह अपने अपने ग्रहों के चारों ओर परिक्रमा करते हैं। सौर परिवार में सबसे अधिक उपग्रह बृहस्पति के हैं। बृहस्पति कितने हैं भाई? बारह हैं तथा सब इससे पश्चात शनि के कितने हैं? नौ। अरुण के हो जाते हैं पाँच, वरुण, मंगल और अरुण वरुण के हो जाते हैं दो दो, पृथ्वी का हो जाता है एक। बुध और शुक्र का कोई भी उपग्रह नहीं होता, ये उपग्रहहीन होते हैं, ठीक है, विहीन होते हैं। अब देखते हैं, ये देखो हमारा दे रखा है सूर्य होगा, सूर्य के बाद बुध, बुध का शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण और कुबेर, ठीक है। तो आपको पता है बुध का कितना होता है, बुध फ़र्स्ट नंबर, अच्छा सीरीज दे रखी है कि नौ ग्रह हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, अब देखेंगे हम क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं ना। सौर मंडल के प्रमुख सदस्य दे रखे थे ऊपर। अब देखेंगे यहाँ पर क्षुद्र ग्रह। सौर मंडल में मंगल बृहस्पति के बीच काफी दूर तक रिक्त स्थान है। किसके? मंगल और बृहस्पति के बीच काफी दूर तक स्थान है। इस रिक्त स्थान में अनेक छोटे छोटे क्षुद्र ग्रह हैं जिनका व्यास कुछ सौ किलोमीटर तक सीमित है। इन क्षुद्र ग्रहों का निर्माण असंभव किसी तारे या ग्रह के विखंडन होने तथा पदार्थ के बिखरने से हुआ है, ठीक है। आगे देखते हैं, लास्ट हमारी हेडिंग हो जाती है पुच्छल तारे या उल्का पिंड भी कह सकते हैं, अब एवं उल्का पिंड, ठीक है। तो पुच्छल तारे कह रहे हैं अंतरिक्ष में अनेक छोटे छोटे पूंछ वाले तारे, आपने देखे होंगे ना, रात में देखते हैं बिल्कुल। कह रहे हैं यहाँ पर पूंछ वाले तारे भ्रमण करते हैं। ये तारे निश्चित अवधि में ही देखे जाते हैं तथा सूर्य की परिक्रमा करते हैं। हैली पुच्छल तारा हैली पुच्छल तारा पूछ सकता है एग्जाम में कि सबसे जो महत्वपूर्ण दे रखा है वो क्या हो जाएगा, हैली पुच्छल तारा हो जाएगा, ठीक है। अपने सौर परिवार का सबसे प्रमुख पुच्छल तारा है, तो पूछ सकता है कि सबसे प्रमुख पुच्छल तारा कौन सा होता है, तो हैली आपको याद होना चाहिए, एमसीक्यू क्वेश्चन बन सकता है। रखे आकाश में अनेक खगोलीय कर तथा छोटे पिंड हैं जो ग्रहों व वायुमंडल के वायुमंडल में रगड़ खाकर, ग्रह वायुमंडल के रगड़ खाकर जलते दिखाई देते हैं, ठीक है। ग्रह और जो होते हैं वो वायुमंडल के साथ क्या करते हैं, रगड़ खाते हैं और वह चमकते हैं, ठीक है, ये कह रखे हैं यहाँ पर। उल्का के रूप में माने जाते हैं, ये कभी कभी पृथ्वी पर गिरते भी हैं। आपको पता है उल्का पिंड पृथ्वी पर गिरते हैं। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर हो जाता है वन, ठीक है, वो हमारा हो जाता है समाप्त। सौर कौन सा है भाई, सौर मंडल पर संक्षिप्त प्रकाश डालिए। तो सौर मंडल पर संक्षिप्त प्रकाश डाल लिया। आपको हेडिंग क्या याद होना चाहिए, हेडिंग होना चाहिए ग्रह कितने हैं, उनके उपग्रह कितने हैं, उपग्रह के बारे में नॉलेज हमने सब कुछ देख लिया। तो अगर इतना आपने याद कर लिया तो सौर मंडल से एक भी नंबर नहीं जाने वाला है मिस, है ना, एक भी नंबर आपका मिस नहीं होने वाला है। तो बहुत ही अच्छे प्रकार से पढ़िएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन तक मिलेंगे, तब तक आपको क्या करना है भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, लाइक कर देना है, वीडियो को शेयर कर देना है सभी दोस्तों में, क्योंकि आपको दोस्त भी हंड्रेड में से हंड्रेड परसेंट स्कोर कर पाएँ। तो फ्रेंड जय हिंद, जय भारत, नेक्स्ट क्वेश्चन मिलेंगे, अलविदा।